नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को, जिससे हम आज के इस दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सकें, जान सकें। आज दिनांक है 3 मई सन 2024, विक्रम संवत 2081 चल रहा है। वैशाख मास है, कृष्ण पक्ष है, वसंत ऋतु है, तिथि दशमी है और आज का वार है शुक्रवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो शतभिषा नक्षत्र पूरे दिन और रात्रि बारह बज के सात मिनट तक है। आगे पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र है। योग ब्रह्म है दोपहर दो बज के अट्ठारह मिनट तक, आगे इंद्र योग है। योग की दृष्टि से बहुत ही सुंदर शुभ दिन है। कोई अच्छा कार्य आप करने जा रहे थे तो आज का दिन बहुत अच्छा है। सरकारी कार्य कोई अटका हुआ है तो आज आप उसे निपटा सकते हैं, सुलझा सकते हैं। करण वणिज है दोपहर बारह बज के तैंतालीस मिनट तक, आगे विष्टिकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पाँच बज के छियालीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के एक मिनट का है। आज का राहु काल सुबह दस बज के तीस मिनट से दोपहर बारह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दिन में ग्यारह बज के सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बज के पचास मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। यह है सुबह आठ बज के पच्चीस मिनट, सुबह नौ बज के अट्ठारह मिनट, दोपहर बारह बज के पचास मिनट, एक बज के तैंतालीस मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो यही कि पश्चिम की यात्रा आप टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत ज़रूरी है, अनिवार्य रूप से आप पश्चिम की यात्रा कर रहे हैं तो इसका एक छोटा सा परिहार करें। परिहार इस प्रकार होगा, पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़े से जौ या राई के दाने खाइए और फिर पांच कदम पीछे चलिए और इस दौरान अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान कीजिए, भगवान श्री राम का नाम लीजिए और फिर ये यात्रा कीजिए। ऐसा करेंगे यात्रा अच्छी रहेगी, कार्य सिद्ध होंगे, दिशाशूल नहीं लगेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह आठ बजे से लेकर सुबह दस बज के तीस मिनट तक। उसके बाद में दोपहर बारह बज के तीस मिनट से दो बजे तक, फिर शाम पाँच बज के तीस मिनट से शाम सात बजे तक। तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज़्यादा शुभ योग कारक समय है। अच्छे प्रयास इसी दौरान कीजिएगा। आज की चंद्र राशि दर्शकों कुंभ है, यानी चंद्रमा शनि की कुंभ राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वालों की मनोकामना हो रही है पूरी। वहीं वृष राशि वालों को मिलेगा करियर में अच्छा उछाल। मिथुन राशि वाले भाग्य का पाएंगे पूरा पूरा साथ। कर्क राशि वाले स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें और सिंह राशि वाले जो अविवाहित हैं उनको आ सकता अच्छा रिश्ता। कन्या राशि वाले शत्रु पर रहेंगे आज हावी। वहीं तुला राशि वाले विद्वत्ता से लेंगे जीवन के महत्वपूर्ण निर्णय। वृश्चिक राशि वाले अपमानजनक स्थिति का सामना आपको करना पड़ सकता है, धैर्य बनाए रखें। धनु राशि वाले पाएंगे दोस्तों से समर्थन। मकर राशि वालों को निवेश देगा आज लाभ और वहीं कुंभ राशि वाले रहेंगे भ्रमित स्थिति में। तो मीन राशि वालों को हो सकता है कोई बड़ा नुकसान, सावधानी से करें निवेश।
अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, हमारे शास्त्रों में ऐसे बहुत से ज्ञान सूत्र हैं जिन्हें समझकर और अपने जीवन में उतार कर हम सफलता की ओर लगातार बढ़ते चले जाते हैं। ऐसा एक बहुत ही सुंदर सूत्र इस प्रकार है कि न रणे विजयात शूरो अध्ययनात् न च पंडित है, न वक्ता वाक पटुत्वेन न दाता चार्थ दानत है, इंद्रियाणाम जय शूरो धर्मम चरति पंडित है, हित प्रायोभिक्ति वक्ता दाता सम्मान दानत है। इसका अर्थ यह है कि रण क्षेत्र में विजय प्राप्त करने से नहीं बल्कि इंद्रिय विजय करने से इंसान शूर कहलाता है, शूरवीर कहलाता है। जैसे गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी, गुरु गोरखनाथ जी, कबीरदास जी। और अध्ययन से नहीं बल्कि धर्म के आचरण से इंसान पंडित कहलाता है या पंडित कहलाने का अधिकार उसको मिलता है। अध्ययन तो दुष्ट व्यक्ति भी कर लेगा, लेकिन आचरण में धर्म सज्जन व्यक्ति ही कर पाता है। ऐसे ही वाक चातुर्य से नहीं लेकिन हितकारक वाणी बोलने से व्यक्ति को वक्ता कहा जाता है। और केवल धन देने से ही नहीं बल्कि सम्मान देने से या सम्मान पूर्वक देने से कोई मनुष्य दाता कहलाने का अधिकारी बनता है। इसलिए ये गुण अपने जीवन में उतारिए और इसके विपरीत जो दुर्गुण है उनसे दूरी बनाइए। ये आज की ज्ञान चर्चा का सार है। अगर ये करेंगे जीवन बहुत सुंदर हो जाएगा। तो अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से करते हैं और जिन्हें करके असफलता को बहुत पीछे छोड़ते हुए आप सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आज आप सभी भगवान शिव जी पर 27 चम्मच मिश्री मिलावा दही अर्पित करें और प्रत्येक चम्मच जब आप डालें तो फिर उस वक्त 16 बार ओम होम जूम सह, ओम होम जूम सह का जाप करें। और आज 8 मंदिरों में आप पुष्प इत्र अर्पित करें और शाम के वक्त सफ़ेद मिठाई निर्धन महिलाओं में बांट दें तो आने वाला वर्ष इन छोटे-छोटे कामों से बहुत ही सुंदर, शुभ और योग कारक हो जाएगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे जिन लड़कों के विवाह में समस्या आ रही हो वो आज इत्र द्वारा भगवान शिव जी का अभिषेक करें। स्वयं भी आज से लेकर नित्य एक महीने तक इत्र लगाए रखें, क्लीन शेव रहें, वस्त्र साफ पहने और काले नीले कपड़ों से परहेज करते हुए नित्य माता पार्वती का ध्यान करें 10 मिनट। और मन में सर्व सिद्धिदात्री नमः, सर्व सिद्धिदात्री नमः इस मंत्र का बिना गिने पूरा दिन जप करते रहे तो महीना बीतते बीतते कहीं ना कहीं बात आपकी चल जाएगी। यानी जब भी समय मिले तो भगवती का ध्यान करें और इस मंत्र का जाप करें। ऐसे जिन लोगों के जीवन में मानसिक शांति का अभाव है, अवसाद, अनिद्रा, एंग्जाइटी से परेशान हो चलें, वो लोग आज भगवान शिव जी का पंचगव्य से अभिषेक करें, श्वेत पुष्पों से श्रृंगार करें और फिर इस मंत्र का आधा घंटा बिना गिने मन ही मन ध्यान लगाते हुए जप करें और पूरा अर्थ समझते हुए भाव के साथ जप करना है। जो मंत्र है वो इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा, बहुत ही विशिष्ट मंत्र है। ओम अंबिका नाथाय भक्त वत्सलाय त्रिलोकेशाय नमः।
फिर से समझते हैं, ओम अंबिका नाथाय भक्त वत्सलाय त्रिलोकेशाय नमः। तो इस मंत्र का मन लगाकर ध्यान करते हुए जप करें आधा घंटा, देखिए कैसे आप एंग्जाइटी से, फियर से, डिप्रेशन से, अवसाद से बाहर आ जाएंगे। ऐसे दर्शकों, पति पत्नी में बेवजह की लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा हो रही हों, गुस्सा बढ़ता जा रहा हो, तो ऐसी स्थिति में गूलर के पेड़ की दो डालियाँ ले लें, हरी डाली लें, उनके ऊपर अच्छे से अमर बेल को लपेट दें। एक पीले रंग की बेल जो पेड़ पौधों पर आपने देखी होगी, इसे लपेट दें और इन डालियों को आज दोपहर एक बज के तीस मिनट से दो बज के तीस मिनट के बीच एक गुड़ के टुकड़े, चांदी के सिक्के, एक मुट्ठी नमक, एक मुट्ठी ज्वार के साथ कहीं भी उनके कमरे में कहीं ऊपर रख दें, जैसे कि रोशनदान में या अलमारी में। साथ ही नित्य आधा घंटा या तो पति या पत्नी दोनों में से कोई भी एक एक बहुत ही विशिष्ट मंत्र का शिवालय में बैठकर जप करने की आदत बना लें। ऐसा करेंगे बहुत जल्दी समस्याओं से बाहर आएंगे। जो मंत्र जाप करना है वो इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम चतुर्भुजाय शंभु तेजसे भालचंद्राय नमः। फिर से समझते हैं, ओम चतुर्भुजाय शंभु तेजसे भालचंद्राय नमः। मंत्र जाप में भगवान गणेश जी का ध्यान करना है, शिवालय बैठकर इस जप को करना है। बहुत जल्दी समस्याओं में कमी आने लगेगी, आपसी संबंधों में जो खटास थी उसमें कमी आएगी, प्रेम सम्मान वापस पुनः बनने लगेगा। तो ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं, आपकी मनोकामना पूरी कर रहे हैं। बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक अनिल कुमार जी की। 24 फरवरी उन्नीस सौ बानवे का इनका जन्म है, सुबह छः बज के नौ मिनट सीकर। भाग्योदय कब से होगा इनका प्रश्न है। देखिए अनिल जी, आपका मकर लग्न है, तुला राशि है, लग्न में बली होकर शनि मंगल शुक्र के साथ बैठे हैं, जो कि एक अच्छा जबरदस्त राजयोग निर्माण कर रहा है। आप बस अपने अस्त पड़े हुए भाग्येश बुध को जगा लीजिए या उसे ठीक कर लीजिए। इसके लिए आप जप करवाइए, इसके सात गुना आपका भाग्योदय फिर तय है। आपका जबरदस्त समय सितंबर 2023 से शुरू हो चुका है, लेकिन अगर वो अस्त रहेगा तो उसका पूरा प्रभाव आपको नहीं मिलेगा। जप करवाएं, पन्ना पहन लें, तो जो अच्छा समय आपका चल रहा है इसका पूरा लाभ आपको मिलने लगेगा। आज की दूसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक प्रद्युम्न जी की, 16 अगस्त सन 2005 का जन्म है, सुबह ग्यारह बज के उन्नीस मिनट अजमेर। करियर किस दिशा में जाएगा ये इनका प्रश्न है। देखिए प्रद्युम्न जी, आपका तुला लग्न है, धनु राशि है, दशम भाव में तीन ग्रह साथ बैठे हैं, उनकी युति है, तो बहुत ही प्रबल दशम भाव है, करियर बहुत अच्छा है आपका। तो ये तो निश्चित रूप से है कि करियर और भाग्य आपका बहुत ठीक चलेगा। आप पब्लिक सेक्टर में, मैनेजमेंट में, मार्केटिंग में अपना करियर बनाइए। आज की तीसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक रेणु जी की, 20 जनवरी उन्नीस सौ पिचासी का जन्म है, शाम पाँच बज के तेईस मिनट करौली। वैवाहिक जीवन खराब चल रहा है, उपाय बताइए, इनका प्रश्न है। देखिए रेणु जी, आपका कर्क लग्न है, धनु राशि है, सप्तम यानी विवाह भाव में सूर्य गुरु दोनों साथ बैठे हैं, उन पर शनि की तीसरी दृष्टि है, तो वैवाहिक जीवन अलगाव की ओर मुड़, मुड़ चुका है पूरी तरीके से, और संभावना ये है कि विवाह आगे नहीं चल पाएगा। फिर भी अगर आप चाहते हैं कि ठीक हो जाए सब कुछ, तो नवंबर तक धैर्य बनाए रखिए, समस्या का समाधान निकल सकता है। तब तक आप शिवजी पर शमी पत्र अर्पित करने की आदत बना लीजिए, ताकि भगवान आगे से आगे आपको कोई ऐसा मार्ग जरूर दे दें।
तो दर्शकों, ये था आज का पंचांग, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय, आनंद में होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूँ कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो, मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।